हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो टिप्स है, जो ट्रिक है मैं बताने वाला हूँ वो बहुत amazing होने वाली है। तो उसके लिए आपको एंड तक बने रहना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है और काफ़ी कुछ मैं गारंटी देता हूँ इस वीडियो से आप सीख पाएंगे, लर्न कर पाएंगे किस तरीके से आज की ट्रिक मैं बताऊंगा। ओके दोस्तों, amazing होगी ट्रिक, इस बात की मैं गारंटी देता हूं। तो दोस्तों मैं विशाल अग्रवाल आप सबका स्वागत करता हूं हमारे और आपके अपने चैनल में। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो इसे लाइक भी करना है, इसे comment भी करना है। ओके दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब प्लीज़ कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा देना, उसी से आपको नोटिफिकेशन मिला करेगी हमारी आने वाली वीडियो की और हमें मोटिवेशन मिला करेगी अगली वीडियो बनाने की। ओके दोस्तों, तो दोस्तों बहुत अच्छी आज एक ट्रिक बताने वाला हूँ जो शायद आपको पता हो, मे भी आपको नहीं पता हो। दोस्तों आपके मोबाइल का इंटरनल स्टोरेज, सॉरी मोबाइल की जो बैटरी होती है वो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाती है, लेकिन आपको ये चीज़ नहीं पता है आपके मोबाइल की बैटरी क्यों ख़त्म हो जाती है और क्या तरीके हैं उसे प्रिवेंट करने के। ओके दोस्तों, किस तरीके से आप उससे सावधानी बरत सकते हैं, किस तरीके से अपनी बैटरी को ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना होगा मैं आपको बताता हूँ। कुछ सिंपल स्टेप्स हैं, फॉलो कीजिएगा और काफ़ी कुछ आप यहाँ पे जान पाएंगे। तो सेटिंग में जाइएगा दोस्तों, सेटिंग में एक ऑप्शन होता है जो आप पता होगा आपको, आप यूज़ नहीं करते। battery saver का एक ऑप्शन होता है जिसे दोस्तों यूज़ नहीं करते लोग। ओके दोस्तों, जबकि यूज़ करना बहुत ज़रूरी है। मैंने ये सेटिंग का ऑप्शन अभी बंद कर रखा था, अब देखिए मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से इसे यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ऊपर लिखा हुआ है 87% जो 30 घंटे 9 मिनट रिमेनिंग है, यानी कि battery saver चालू नहीं है फिर भी 30 घंटे 9 मिनट चलेगा ये फ़ोन। ओके दोस्तों, अगर मैं battery saver चालू कर लूँगा तो कितना चलेगा, चलिए इस ऑप्शन को मैं कर देता हूँ ऑन। अब ये 46 आवर 24 मिनट रिमेनिंग रह गया, यानी कि 16 घंटे battery saver आपका फ़ोन ज़्यादा चलाएगा। ये चीज़ आप अपने फ़ोन में करके देखिएगा, बैटरी बैकअप जिस तरीके से होगा आपका उसी तरीके से ये आपका, जैसे ही आप battery saver ऑन कर देंगे आपका जो, अ, परसेंटेज क्राइटेरिया है, एरिया है, वो बढ़ जाएगा। ओके दोस्तों, तो यूज़ करके देखिएगा और इसे हमेशा यूज़ कीजिए कीजिए जिससे आपकी बैटरी अच्छी तरीके से चला करे। ओके दोस्तों, अब दोस्तों कुछ तरीके हैं जो मैं आपको और बताने वाला हूँ। ऑप्टिमाइज़, ऑप्टिमाइज़ पे जाइएगा दोस्तों। ऑप्टिमाइज़ यानी कि ये बताएगा आपकी ड्रेनिंग बैटरी कैसी है। ओके दोस्तों, ये सारी चीज़ें आपको डिटेल में बताएगा। देखिए दोस्तों, इसमें क्या होगा, adjust screen brightness automatically. Okay दोस्तों, यानी कि आप अगर आपका ऑन है, ओके दोस्तों, तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, एडजस्ट स्क्रीन ब्राइटनेस ऑटोमेटिकली करेंगे तो आपकी 4 मिनट बैटरी बढ़ जाएगी। ओके दोस्तों, अगर आपने ये battery saver चालू कर दिया, don't wake screen for notification, notification आती है तो स्क्रीन जो है आपकी ऑन नहीं होनी चाहिए। लॉक डिवाइस आफ्टर पंद्रह सेकेंड ऑफ इनएक्टिविटी, आपके मोबाइल में कोई भी एक्टिविटी नहीं होती है पंद्रह सेकेंड तक तो ये अपने आप स्क्रीन बंद हो जाएगी, जो कि बैटरी इंक्रीज़ करने के लिए सबसे बेटर ऑप्शन होता है। Prevent app for opening automatically, कुछ ऐप अपने आप ओपन हो जाती हैं, वो ओपन नहीं होंगी। Prevent app for opening other apps, okay दोस्तों, कुछ अदर ऐप हैं वो भी ओपन नहीं होंगी। तो इन सब के बारे में ये काफ़ी डिटेल में एक तरीके से इन्वेस्टिगेट करके ये बैटरी परफॉर्मेंस आपकी बढ़ाता है। Save power when device is locked, okay दोस्तों, आपके पावर सेव होगी जब डिवाइस लॉक्ड होगी। स्क्रीन ब्राइटनेस, ये सारी चीज़ें आपको इस तरीके से हो जाएगा। ऐड 46 मिनट हम कर देते हैं। ओके दोस्तों, अब देखिए स्क्रीन मेरी हो गई लो और यहाँ पे अब मेरी परफॉर्मेंस बढ़ जाएगी। ओके दोस्तों, ये देखिए। ओके दोस्तों, तो इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, एक चीज़ होती है जिसे बोलेंगे schedule power on power off. Okay दोस्तों, क्या होता है ये, आप चाहे ना इस पे पावर ऑन और पावर ऑफ का टाइम लगा सकते हैं। इन केस आपको लगता है कि इस टाइम के बीच में इवनिंग में आपके पास कुछ नहीं होता है, यानी कि आप फ़ोन बिल्कुल यूज़ नहीं करते हैं, तो उस टाइम चाहें तो आप अपना फ़ोन ऑफ कर सकते हैं। ओके तो इसके लिए आप टाइम शेड्यूल कर सकते हैं। इस तरीके से इस तरीके से देखिए दोस्तों, पंद्रह सेकंड होते ही मेरा फ़ोन ऑफ हो गया था। अभी ऑफ नहीं हुआ था, मेरा फ़ोन में इनएक्टिविटी अगर हुई थी तो उससे मेरी स्क्रीन बंद हो गई थी। Power on power off time आप खुद कैलकुलेट कर सकते हैं, यानी कि अगर आपको लगता है इस बीच आप अपना फ़ोन यूज़ नहीं करते हैं तो उसका शेड्यूल लगा के फ़ोन स्विच ऑफ हो जाएगा अपने आप। बैक आ जाते हैं। ओके दोस्तों, तो कुछ बेहतरीन चीज़ें मैंने आपको बताई हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं, जो कि काफ़ी amazing है। ओके दोस्तों, तो यूज़ कीजिएगा दोस्तों, बहुत amazing है ये ट्रिक्स टिप्स, इन्हें आप यूज़ कर सकते हैं। अगर ये, अगर आपको ये वीडियो बिल्कुल भी पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा आपको इस वीडियो से। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।